आज है एक अक्टूबर 2020 और एक अक्टूबर 2020 से करेंट पैस के जितने भी इंपोर्टेंट कुश्चिन बन सकते हैं सारे में इसमेडियो में डिसकस करेंगे और हर कुश्चिन से रेलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो बहुद्यान से देखिए लाश्ट रम मैं आपसे कुश्चिन ही पूछूँगा उसका अंसर आपको कमेंट बाक्स बताना है आज किस पूडियो के पीडियाफ फाइल आप इस पूडियो के डिसकसमें से डाउनलोड कर सकते हैं पीडियाफ आप हमारे टेलेग्राम गुरूप से डाउनलोड कर सकते हैं टेलेग्राम गुरूप पर आपको सारे पीडियाप एक साथ मिल जाएंगे और टेलेग्राम गुरूप का लेंक मैंने इस पूडियू के डिस्कूस दे दिया है तो आप उस लेंक पर क्लिक करके टेलेग्राम गुरूप जाएन कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशन है हाली में अंतरास्टी अनुबाद दिवस कम मनाय गया है तो अभी तेज सितमर को अंतरास्टी अनुबाद दिवस मनाय गया है यानि किस कुछ इनका बे अपसिल सही है अब ये अंतरास्टी अनुबाद दिवस ये क्यों मना जाता है तो जो भासा के अनुवाद करने वाले लोग होते हैं यानि कि जो भासा के अनुवाद के पेसेवर हैं उनके काम का जस्न मनाने के लिए हर साल तेज सितंबर को ये अंतरास्टी अनुवाद दिवस मना जाता है अच्छा इस बार के अंतरास्ती अनुवाद दिवस की थीम क्या है इस बार की थीम है Finding the words for a world in crisis क्या है थीम Finding the words for a world in crisis तो ये थीम भी आप जाद रखिए अब ये important day वाला question है तो वीडियो को pause करिए और September में अभी तक जितने भी important day बना गये है सारे बिल्कुल sequence में आप comment box में लिखिए अब September का month complete हो गया है तो पूरे month में जितने भी में आपको important day बताए सारे बिल्कुल sequence में आप comment box में लिखिए आज किस वीडियो का हम target रखते हैं 40 अजा लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है helpful लगता है तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ daily morning में उट कर सबसे पहले आपने लिए टारगेट बिक्स करो चाहे चोटा साई टारगेट बिक्स करो लेकिन daily morning में उट कर सबसे पहले अपने लिए टारगेट बिक्स करो और फिर अपना पूरा देन उश टारगेट को achieve करने में लगा दो आपकी life automatically अच्छी हो जाएगी अच्छा अब मैं आपको एक most important update बताता हूँ अभी तक बहुत सारे student ये message कर रहे थे कि sir आपने quiz को post करना बंद कर दिया तो quiz के लिए पिछले डेड़ महीने से मैं काम कर रहा हूँ बहुत सारे students को ये problem थी कि sir हिंदी में pdf हमें मिल जाती है लेकिं English में नहीं मिलती तो इन सब का मैंने एक complete solution कर दिया है आज से हमने अपना ये official app launch कर दिया है ये next exam का official app है इस पर आपको हिंदी में pdf मिल जाएगी English में भी pdf मिलेगी सारे videos एक जगे मिल जाएगे सारे audios आपको एक जगे मिल जाएगे और सबसे important है quiz quiz के लिए बहुत लोग message कर रहे थे तो इस app पर आपको सारे quiz daily मिलते रहेंगे daily quiz भी आपको मिलेगा बेकली quiz भी मिलेगा और मंतले quiz भी मिलेगा और एक और सबसे बड़ी problem थी कि सर प्रेवियस एयर की question हमको नहीं मिलते तो प्रेवियस एयर की question भी आपको इस app में मिल जाएंगे तो ये हमारा official app है इसको अब हमने launch कर दिया है बैसे अभी इसे 15 दिन की trial पर रखा गया है तो इसमें अभी कुछ bugs आएंगे आप इसे use करोगे तो कुछ problem भी आ सकती है लेकिन quiz के लिए मैंने इसको अभी launch कर दिया है आप daily quiz को attempt कर सकते हो तो ये हमारा official app है इसका link नीचे description में दिया हुआ है description में आप देखोगे तो official next exam app की नाम से एक link दिया हुआ है उस link पर click करके आप इसे install कर सकते हो अभी आप इसे install करो 15 दिन की trial पर है तो कुछ bugs आ सकते हैं कुछ problems आ सकती हैं उनको आपको ignore करना है लेकिन आपको इसको use करना है और जब भी आप इसे use करें जब भी आप इसे install करें तो play store पे इसे 5 rating जरूर दीजिए और reviews में अपने reviews जरूर लिखिए next question है हाली में भारत ने किस देश के साथ एक उच्च इस्तरी समित्ती गटित करने की सहमती ब्यक्ति की है अब ये समित्ती इंडिया और बंगलादेस की बीच बेटित होगी तो इंडिया और बंगलादेस की बीच जो परियोजने पहले से चल रही है इनके सफल क्रियान बयन के लिए है ये समित्ती अब बंगलादेस के साथ है तो ये है मैप में बंगलादेस बंगलादेस कि capital क्या है ढाका, बंगलादेस कि currency क्या है टका, बंगलादेस की present temper prime minister कौन है सेखjak सीना और बंगलादेस की present temper president कौन है अब्दुल्ला हामित अचा एंडिया और बंगलादेस की बीच एक important exercise होती है सम्प्रत्य exercise ये इस बार मेगालिम होई थी अच्छा मुप्त इंटरनेट सेवाओं पर बंगलदेश में अब प्रतिबंद लगा दिया गया है यानि कि बंगलदेश में जितने भी टेलिकॉम उपरेटर हैं उनको ये डिरेक्ट गाइडलेंस दे दी गई हैं कि कोई भी टेलिकॉम उपरेटर मुप्त में इंटरनेट नहीं देगा अच्छा बंगलदेश में एक डेजिटल हार्ट प्लेटफरम लॉँच हुआ ये जो बले दिये जाने वाले पसुव होते हैं उनकी ओनलाइन विक्री के लिए था और जो बंगलदेश का किर्केट बोर्ड है इसने खिलाडियों के स्वास्ते और मानसिक सांती को ट्रेक करने के लिए एक एप लॉँच किया है हाले में किस राज सरकार ने सुस्क इलाकों पर ग्रेन कार्पेट बनने के लिए जलकला योजना सुरू की है तो जो सुस्क इलाके हैं यानि कि जहां पर सूखा पड़ता रहता है उन इलाकों में ग्रेन कार्पेट यानि कि वहां पर हरयाली का इस तर बनाने के लिए यानि कि वहाँ पर ऐसे पानी की वश्ता हो जाए कि वहाँ पर हर्याली हो जाए तो Grain Carpet बनाने के लिए YSR जल कला योजना सुरू की है आन्दप्रदेस ने तो इस Question का बेग Options है है अब आन्दप्रदेस ने की तो ये है मैप में आन्दप्रदेस आन्दप्रदेश के अब तेन कैपिटल है अमरावत्ती लेजिलिटिव कैपिटल है विसाका पत्नम एग्जेक्यूटिव कैपिटल है और कुर्नूल चियोडीसियल कैपिटल है तेन कैपिटल है आन्दप्रदेश के चीपनिष्टर कौन है अब यह जो जल कला यूजना है इसके तहित क्या किया जाएगा जो छोटे और मध्यम किसान है उनको लावानवित करने के लिए उनके जो खेट हैं जहाँ पे सुखा पढ़ता रहता है वहाँ पे बूरुबेल खोदे जाएंगे जिससे कि वो अपनी किसानी को अपनी केती को आखानी से करपाएं अचा आंधर प्रदेश में अभी आरोग्यमित्र लाउंच हुए थे आरोग्यमित्र ये आंधर प्रदेश में न्यूक्त हुए हैं स्वास्ते मित राइस्तान में नियुक्त हुए हैं और किसान मित हर्याना में नियुक्त हुए हैं अच्छा फलों के उत्पादन में आंद्रप्रदेश टॉप पर है और अन्लाइन निश्टा कारिकरम आंद्रप्रदेश में शुरू हुआ था और आप्रदेश के दो important national park हैं पापी कॉंडा नेशनल पार्क और बैंक टेस्वर नेशनल पार्क नेक शुशन है हाले में किस राजसरकार ने सबी अस्पतालों में कुरोना उपचार की दरों को प्रदर्सित करना अनेबारी किया है तो अभी मद्यप्रदेश ने ये गोशना किये है कि मद्यप्रदेश की जितने भी आस्पिटल है उनमें जो reception count होता है उस पर ही कुरोना वालिस की दरें तयक्क गए हैं मद्द प्रदेश की चीप मिश्टर कौन है? सिवराज सिंग चोहान और अभी अभी ये चीप मिश्टर बने तो इन्होंने मुख्य मंत्री जन कल्याट संबल योजना को फिर से सुरू किया मद्द प्रदेश की अभी गवर्नर कौन है? आनंदी वेन पटेल मद्द प्रदेश में अभी कुसल स्रमिकों के लिए रोजगार सेट तो योजना सुरू हुई मद्द प्रदेश में स्रम सिद्धी अभ्यान सुरू हुआ है और मद्द प्रदेश में अभी सबको रोजगार मिलेगा योजना भी सुरू हुई और मद्य प्रदेश में चरण पादु का पैल भी शुरू हुई थी मद्य प्रदेश में जेवन सकती योजना शुरू हुई है इसमें मैलाए मास्क बनाईगी और 11 रुपए पर मास्क के साब से अपने मास्कों गवर्मेंट को सेल कर सकती है मद्दीप्रदیس में जेवन अमर्त योजना भी शुरू हुई है टॉप पैरेंट एप ये स्टूएंट के लिए उन चुई हमारा घर हमारा बिद्याल है अभियान मद्दीप्रदीश में चल रहा है मद्दीप्रदीश का एक डिस्टिक है उमरिया डिस्टिक अच्छा प्रवासी स्रम आयो का गठन हुआ है मद्यप्रदेस में केल कोरोना अभियान शुरू हुआ है मद्यप्रदेस में इंतजार आपका अभियान भी मद्यप्रदेस में शुरू हुआ और रोको टोको अभियान भी मद्यप्रदेस में शुरू हुआ है और मद्यप्रदेस में जब सुसायड की किस बढ़ने लगे तो मद्यप्रदेस की पुलिस ने आस पास हैल प्लाइन जारी की मद्यप्रदेस की फुलिस ने F.I.R. आपके द्वार योजना भी शुरू की है और मद्ध्य प्रदेश की पुलिस के लिए मद्ध्य प्रदेश गवर्मेंट ने करम बीर पुरुसकार की कोश्ण की है अच्छा मद्ध्य प्रदेश के कौन-कौन से निस्नल पार्क है काना, बांदवगण, मादव, संजय, पन्ना और सत्पुडा निस्नल पार्क ये मद्यप्रदेश की important national park है नएक शुशन है हाली में ओम प्रकास का निधन हुआ है वे कौन थे तो ओम प्रकास इनको ज़ादतर अभिलास की नाम से जाना जाता था ये एक famous गीत कार थे तो इस question का say option सही है ये थे ओम प्रकास और इनहीं का नाम है अभिलास इनका एक पहुती famous गीत है इतनी सक्ती हमें देना दाता है ये आपने definitely सुनाओगा इस गीत को इन्हों नहीं लिखाता और अब इनका निधन हो गया है next question हाली में 2021 के गान संब्रागी लता मंगेशकर पुरुसकार से उसा मंगेशकर को संब्रागी लता मंगेशकर को संब्रागी लता मंगेशकर पुरुसकार से संब्रागी लता मंगेशकर पुरुसकार से संब्रागी लता मंगेशकर पुरुसकार से संब्रागी लता मंगेशकर तेन संब्रागी लता मंगेशकर लता मंगेशकर लता करनाटक में स्वच्चता साक्षरता अभ्यान शुरू किया तो इस कुश्चिन का से ओप्सन सही है अब नावाड ने शुरू किया तो नावाड की फिल्वों क्या है नावाड की स्थापना कब हुई 1982 में नावाड का है अब नावाड की प्रजेन टैम पर चेर्मेन कौन है गोबिन्द राजुलू चिंटाला कौन है गोबिन्द राजुलू चिंटाला ने शुशन है हाले में UNDP ने किसे Special Humanitarian Award से सम्मानित किया है तो अभी UNDP ने सोनु सूद को Special Humanitarian Award से सम्मानित किया तो इस कुशन का बिग ऑप्सन सही है निस्वार्थ भाव से अभी लॉक्डाउन की टैम पर जो चोनु सूद ने मजदूरों की स्रमिकों की साहता की थी उसे की वज़े से UNDP ने को Special Humanitarian Award से सम्मानित किया है UNDP यानि कि United Nation Development Program ने शुशन है हाले में FTII Governing Council का Chairman किसे नियुक्त किया गया है तो अभी सेखर कपूर को FTII Governing Council का Chairman नियुक्त किया गया तो इस कुशन का से अप्सन सही है ये है सेखर कपूर और इनको अभी FTII Governing Council का Chairman अपॉइंट किया गया है अब FTII की बुलबों किया है Film and Television Institute of India नेक्स कुशन है हाले में किस बेंक ने बेर हाउस Community Finance एप लाँच की है तो अभी HDFC बेंक ने जो बेर हाउस होते हैं उनके लिए बेर हाउस Community Finance एप लाँच की तो इस कुशन का बे अप्सन सही है अब HDFC बेंक ने लाँच की तो HDFC वेंग की स्तापना कप हुई 1994 में इसका हेड़कोर्टर कहाँ पर है मुंबई में और इसके प्रेजेंट टेम पर चेर्मेन कौन है आधित्य पूरी लेकिन HDFC वेंग के नेक्स्ट चेर्मेन अपॉइंट किये गए है सशे धर चगदीर सन HDFC वेंग ने अभी जिफ्ट ड्रैब लॉँच शुरू किया था सौरे केजीसी कार्ड भी लॉँच किया था और एक किसान धन एब भी HDFC वेंग ने लॉँच किया है ने शुशन है हाली में डिफेंस इंडिया स्टार्ट अप चैलेंज 4 किसने लॉँच किया है तो हमारे रक्षा मंतरी है राजना सिंग इन्होंने अभी डिफेंस इंडिया स्टार्ट अप चैलेंज 4 लॉँच किया तो इस कुश्चन का से उपसें सही है इसे सौर्ट में DISC 4 कहते है ये जाज़तर आपने सुनाओगा DISC तो DISC 4 अभी लॉँच किया है हमारे रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने ने सुशन है हाले में किस राज सरकार ने जल छेतर में डेनमार के साथ समझोता किया है तो अभी गुजराद गवर्मेंट ने जल आपूर्ती के लिए डेनमार के साथ समझोता किया है तो उस कुशन का बे अपसिन सही है अब गुजराद ने किया तो ये है मैप में गुजराद गुजराद की कैपिटल क्या है गांदी नगर गुजराद की चीप मिनिष्टर कौन है बेजैर उपाणी अबी मुख्य मंतरी महिला उतकर्स यूजना शरूँ हूए थी गुजराद में धनमंतरी रут लॉंच किये गए है गुजराद में नल सरोवर लेक है गुजराद में सरदा सरोवर डेम है ओर गुजराद का जो सुरेंदर नगर है वहाँ पे एक रेस्सम प्रसंसकड केंदर बोला गया है अच्छा गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है और गिरी नेशनल पार्क एसियाटिक लॉइंस के लिए फेमज है गुजरात सोलर रूट टॉप के इंस्टॉलेशन में पूरा इंडिया में नमबर रूट पे है और सेगीर नमबर पे कौन है? मारास्ट गुजरात पुलिस इंडिया की पहली ऐसी पुलिस पन गई है जिसके पास टैजर गन है टैजर गन ये क्या होते है? ये ए गन होते है इनसे एलेक्ट्रिक सौक लगता है गुजरात में सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान शुरू हुआ और गुजरात में उंबारे आंगनवाडी नामक एक अनूठी पहल शुरू हुई है नए शुशन है हाली में गरीब कल्यान रोजगार अभियान की किरियान में में उत्तर प्रदेश ने शुशन का से ओप्सन सही है अब उत्तर प्रदेश की केपिटल कैहा है लखनव और जैसे ही आप लखनव सुनते हैं तुरंत मैंड में आना चाहिए कि लखनव गोमते नदी के किनारे इस्तित है उस्तर परदेस के चीफ मिनिश्टर है योगे आवितनाद। और उस्तर परदेस की गवर्नर कॉन है? आनंदी वेन पटेल। अच्चा, उस्तर परदेस का राज की पच्ची है सारस या करौंच। राज की पुष्प है पलास। और राज की ब्रच क्या है? असुप का बर्चुल अदालतों के जरीय सुनवाई करने वाला बारत का पहला राज़ बना था उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में प्रवासी रातमित्र एप और आयूस कबच एप लाँच हुई है मंडुआ डी रेलवे स्टेशन ये बाराणसी में है इसका नाम मतल कि अब बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया गया है अच्छा उत्तर प्रदेश में अभी नबेन रोजगार छत्री योजना सुरू हुई उत्तर प्रदेश मंडेगा के तैर सबसे ज़्यादा रोजगार देने के मामले में पूरे देश में नमबर वन पर है उत्तर प्रदेश में अभी गव हत्या दिनिया में संसुदन हुआ है और उत्तर प्रदेश में एक हर्बल रोड प्रोजेक्ट लाँच हुआ है इसमें 800 किलोमेटर रूड के दोनों और हर्बल पेड लगाए जाएंगे हर्बल पेड यानि कि ऐसे पेड जिन से ओस्दियां बनते हैं अच्छा उत्तरपदिश में कौन सा निशनल पार्क है जुद्दवा निशनल पार्क यह सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है नए सुशन है हाले में किस राज ने परेटन संजीबनी योजना शुरू की है तो अभी असम गौवर्मेंट ने परेटन संजीबनी योजना शुरू की तो इस कुशन का बे ओप्सिन सही है असम में परेटन को बड़ावा देने के लिए ऐसे युवा जो परेटन से सम्मंदित उद्द्धन्दे इस्ताफित करना चाहते है या परेटन से सम्मंदित बिजनिस करना चाहते है उनको एक लाग से लेकर 20 लाग तक का लौन दिया जाएगा और असम गवर्मेंट ये लौन देगी तो ये है परेटन संजीबनी योजना अब असम में सुरू हुई है तो ये है मैप में असम असम की केपिटल क्या है दिसपोर असम की चीप मिश्टर कौन है सर्वानन्द सूनुबाल और असम की गवर्मेंट कौन है चगदीस मुखी अच्छा असम में काजी रंगा नेसल पार्क है और काजी रंगा नेसल पार्क एक सिंग वाले केंडे की लिए फेवास है असम के जो चीप मिश्टर है सर्वानन्द सूनुबाल इनको स्यामा प्रसाद मुकर्जी पुरुषकार से सम्मानत किया गया था असम में मैंने आपको एक इम्पोटेंट टेंपल बताया था कामाख्या टेंपल ये टेंपल आप याद कर लेजिए याद तब ही होंगे जब आप इनको रिवायज करोगे इम्पोटेंट टेंपल आप इंडिया का ये मैंने कम्पलीट वीडियो बनाया है इस वीडियो को देखिए इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है पैक्ट स्टेडिक के नाम से एक लिंक दिया हुआ है अच्छा असम में एक रेडियो प्रोग्राम लौंच हुआ था प्रग्या असम की हिमादास और इनको डेंग एक्सप्रिस के नाम से आ जाता है असम में धन्मंतरी योजना सुरू हुई है ध्यान रखना धन्मंतरी योजना असम में सुरू हुई है और धन्मंतरी रत गुजरात में शुरू है बारत का एक मात्र गुल्डन बाग असम में देखा गया था असम में अभी स्वयम योजना भी सुरू हुई है स्वयम योजना और असम में बच्चों के लिए पहला न्यूज़ पेपर लॉंच किया गया है असम के बारे में आपको याद रखना है नए शुशने हाले में केस राज में गुझरात में अभी मेरे डिटेल में आपको बताया है अब लास्ट वीडियो के कुशन का आंसर लास्ट वीडियो में आप से कुशन पूचा था कि हाली में किस राज सरकार नेut तो अभी मारास्ट गॉझरानमें ने खुले सिगरेट की बिखरेबर पर पत्तिवन लगाए यानि कि discussion का बे option सही था और लगवग सभी इस्ट्वेडनेस का अंसा सही दिया mostly इस्ट्वेडनेस के बारे में detail में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा question के बारे में आपको जितना जागा से जागा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप link देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते अच्छा मैं आपको एक बार फिर बता रहा हूँ यह जो official app हमने लॉंच किया है इसका link नीचे description में दिया हुआ है description में next exam official app की नाम से एक link दिया हुआ है उस link पर click करके आप इसे install कर लेजिए और जब पे प्लेश्टूर से आप इसे install करें तो प्लेश्टूर पे अपना reviews जरूर लिखना और इसको 5 rating देना है अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाले में मोक्टर ओने को केस देश का प्रदानमंतरी नामित किया गया है चार option दिये गए हैं इनमें से आपको अपना answer बताना है और इसके अलाबा हम हमारे Facebook page पर previous year question daily post करते हैं तो आप Facebook पर next exam सर्च करके हमारा Facebook page join कर सकते हैं क्योंकि previous year question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको उपने career से related भी कोई problem है तो आप Instagram पे इंद्रेश RC Instagram पे इंद्रेश RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं अच्छा आज किस वीडियो का टार्गेट जरू याद रखना आज किस वीडियो का टार्गेट है 40,000 लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, helpful लगा है तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो और आपके पास जो भी study related WhatsApp और Facebook गुरूप हैं उनमें आप इस वीडियो को share जरू कर दिया करो तो ये था आज का हमारा current affairs का वीडियो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने वारे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लिजिए आपको इस चैनल से निश्चेती मदद मिलेगी जब भी आपसे subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon में किया आएगा आप उस bell icon में जरू क्लिक कर लें जिससे कि आपको daily morning में करेंट अपस की वीडियो मिलती रहे next exam always with you thanks for watching